Audio Jungle.
हाँ जी दोस्तों, नमस्कार। सबसे पहले तो नए साल की बहुत बहुत मुबारक आपको। तो आशा करते हैं कि आपका नया साल खुशियाँ लेकर आए और आप सभी तंदुरुस्त रहें, मस्त रहें, खुश रहें और आप अपने अपने कामों में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करें। तो आज का ये स्पेशल जो माजून है ना, ये पंजाबी में लिखा हुआ है स्पेशल माजून। हम इसको हर सर्दी में बनाते हैं। तो इसका अर्ली डिस्चार्ज यानी कि sheegharpatan में बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। और पिछली बार हमने बनाया था, तो इस बार हमारे जितने भी पेशेंट थे, जितनों ने इसको इस्तेमाल किया था, तो उन्होंने किसी ने अपने दोस्त के लिए, किसी ने खुद के लिए दोबारा से तो दोबारा से डिमांड की है। अभी हमने दो तीन बार इसको सर्दी सर्दी में बना लिया है, तो इसके ज़बरदस्त रिजल्ट हैं। और इसमें केसर, नाग भस्म, बंग भस्म और अपना बादाम, बादाम की गिरी, चिलगोजे की गिरी और ताल मखाना वगैरह, यानी काफ़ी औषधियों का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो आप इसको मंगवा सकते हैं। इसको मंगवाने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। और इस जोग की जितनी तारीफ़ की जाए उतनी ही कम है। और ये hamara apna ayurveda channel का जो है एक ख़ास माजून है। तो आप अपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और ये माजून बहुत ही ज़बरदस्त उच्च क्वालिटी का माजून है। तो इसकी एक महीने की जो डोज है वो अगर पाँच पाँच ग्राम के हिसाब से हम लगाएं, यानी पाँच ग्राम सुबह, पाँच ग्राम शाम को, पाँच ग्राम सुबह खाली पेट लेना होता है, पाँच ग्राम शाम को चार पाँच बजे लेना होता है। तो अगर पाँच पाँच ग्राम के हिसाब से हम इसकी डोज लगाएं तो ये महीने का लगभग तीन सौ ग्राम लग जाता है। और हम थोड़ा ज़्यादा ही डाल देते हैं, जैसे तीन सौ ग्राम की पेमेंट पेशेंट करता है तो हम इसको लगभग साढ़े तीन सौ चार सौ ग्राम ही डाल देते हैं, क्योंकि कई बार जब पेशेंट इसको लेता है तो कोई चम्मच कई बार बड़ा होता है, तो बड़े चम्मच की वजह से तो थोड़ा ज़्यादा खाया जाता है। अगर ओवरडोज भी ली जाए तो कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि इसमें मेनली ड्राई फ्रूट ही है, जैसे काजू है, बादाम है, चिलगोजे की गिरी है और साथ में कुछ भस्में हैं और केसर है। तो कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है और रिज़ल्ट इसके बहुत ज़बरदस्त हैं। जितने भी आप आपकी सोच से परे हैं इसके रिज़ल्ट। तो हमने बहुत से हम जोग बनाते हैं अपने क्लिनिक पे, लेकिन इस जोग का रिज़ल्ट हमें बहुत अच्छा मिला। अगर गर्मी के प्रकृति गर्म है मरीज़ की तो उसको थोड़ा बहुत साथ में लगाना पड़ सकता है कुछ भी, जैसे प्रवाल पिष्टी है, इसके अलावा आप अपनी मोती पिष्टी है या कोई लीवर के लिए जोग लगा दें या कुछ भी लगा दें तो साथ में इसके कुछ ना कुछ लगा दें ज़रूर। और जिनकी कफ प्रकृति है, क्योंकि इसमें शहद है तो कफ प्रकृति वालों को तो ये वैसे ही बहुत अच्छा कार्य करता है। वातज प्रकृति वालों को भी अच्छा कार्य करता है। तो बाकी पित्त प्रकृति वालों को थोड़ा संभल के लेना पड़ता है। जोग के रिजल्ट बहुत अच्छे हैं और ये माजून टाइप बन जाता है। सबसे पहले इसमें डलने वाली औषधियों को हम बारीक कर लेते हैं और केसर को थोड़ा धूप लगवा के बारीक कर लेते हैं। तो उसके बाद जैसे ड्राई फ्रूट हैं तो इनको मिक्सर वगैरह में एक राउंड लगवा लेते हैं। तो जब ये बारीक हो जाता है ना तो फिर इसमें जितनी इसकी मात्रा होती है उससे तीन गुना शहद डाल देते हैं। वैसे तो तीन गुना लिखा हुआ है, जब ये माजून का हमने जोग जिससे लिया था तो उन्होंने हमें तीन गुना शहद बताया था, लेकिन हम उतना ही शहद डालते हैं तो जितने में ये मिक्स हो जाए। तो जैसे एक किलो हमारे पास ये ड्राई फ्रूट वाला कॉम्बिनेशन बन गया तो दो किलो हम शहद डाल देते हैं, तो ऐसे डाल देते हैं तो उससे ठीक हो जाता है, ये मिक्स हो जाता है। तो इसके परिणाम बहुत अच्छे हैं। बस इसीलिए मैंने आपको आपसे शेयर किया है कि अभी ये रेडी है, अभी ये तैयार है। तो कोई भाई च्यवनप्राश मंगा रहा है, कोई अपने लिए कुछ जोग मंगा मंगा रहा है, कोई मूसली पाक मंगा रहा है, लेकिन ये बहुत अच्छा जोग है, हाजमे के लिए भी बहुत अच्छा जोग है, क्योंकि इसमें अपना जो हम बोलते हैं सौंठ, सौंठ इसमें डलता है, काली मिर्च इसमें डलती है, तो हाजमे के लिए भी दुरुस्त है। और दूसरा जो हम आपकी मेन समस्या है तो वीर्य के पेशाब के साथ वीर्य जाना, धातु जाना, नाइट फॉल हो जाना और समय का अभाव, जिसे हम अर्ली डिस्चार्ज कहते हैं, तो ऐसे रोगों में बहुत ही अच्छा कार्य करता है। तो बहुत अच्छे इसके नतीजे हैं। तो और भी जैसे इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम है, उत्तेजना की कमी है, उसमें भी ज़बरदस्त कार्य करता है। इसको एक से दो महीने लेना होता है। सर्दी सर्दी अगर आप दो महीने इसका इस्तेमाल कर लेंगे तो आपके शरीर में नई जान आ जाएगी, आपका चेहरा लाल सुर्ख हो जाएगा और आपका जो है हाजमा भी दुरुस्त हो जाएगा। इसके अलावा शरीर में कितनी भी कमजोरी हो सबको दूर करता है और दिमाग तेज़ हो जाता है, आँखों की रोशनी तेज़ हो जाती है, क्योंकि इसमें घटक द्रव्य ही ऐसे हैं, कोई भी ऐसा घटक द्रव्य नहीं है जो कि नुकसान करता हो शरीर को, सभी चीज़ें शरीर को फ़ायदा करती हैं। तो काजू है, बादाम है, चिलगोजे की गिरियाँ हैं, केसर है, बाकी भस्में हैं, जैसे नागभस्म है। नागभस्म आयुर्वेद में कहा गया है कि सौ हाथियों जितना बल देती है नागभस्म। इसके अलावा जो केसर है, केसर भी दिल दिमाग को ताकत देने वाला होता है और ब्लॉक हुई नसों को खोलता है, शरीर में खून का प्रवाह बढ़ाता है। तो केसर बहुत अच्छी एक चीज़ है जो कि बेशकीमती चीज़ है। तो सभी औषधियाँ, सभी घटक द्रव्य बहुत ही अच्छे हैं। तो बादाम भी हम इसमें उच्च क्वालिटी का बादाम डालते हैं, काजू भी उच्च क्वालिटी का डालते हैं और चिलगोजा काफ़ी कॉस्टली पड़ जाता है। आप बाज़ार से पता करें कि चिलगोजा चाहिए हमें तो चिलगोजा का रेट काफ़ी पड़ जाता है। फिर उसकी जो है गिरी निकालनी पड़ती है और उसकी गिरी निकाल के उसको तैयार किया जाता है। इसके अलावा रेगमाही रेगमाही का भी आजकल जो है काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट हो गई है। तो रेगमाही भी इसमें डलती है, एक घटक द्रव्य है। और रेगमाही ये नहीं है कि 10-20 ग्राम डलती है, इसमें 200 ग्राम रेगमाही डलती है। तो काफ़ी चीज़ें डलती हैं इसमें, जो कि शरीर को कमजोरी को दूर करके आपके शरीर को तंदुरुस्त करेंगी, आपके चेहरे को लाल सुर्ख करेंगी, उत्तेजना की कमी को दूर करेंगी। और sheegharpatan की समस्या जिसे हम अर्ली डिस्चार्ज भी बोल देते हैं, उसमें तो ये लाभदायक है ही है। तो आप सभी से मैंने शेयर किया है, इसीलिए शेयर किया है क्योंकि आजकल हम इसको बनाते हैं तो जिसने मंगवाना हो स्पेशली वो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे संपर्क कर सकता है। आपको पता ही है मेरा व्हाट्सअप नंबर तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा और जहाँ पे भी स्क्रीन पे भी व्हाट्स अपना व्हाट्सअप नंबर दे दूँगा, तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। बड़ा ही एक ज़बरदस्त माजून है, तो इस माजून की जितनी हम तारीफ़ करें उतनी कम है। तो हम तो इसको पिछले सीज़न में भी हमने बनाया था, तो पिछले सीज़न में काफ़ी लग गया था हमारा ये माजून। तो इस बार हम सोच रहे थे कि बनाएं या ना बनाएं, बनाएं या ना बनाएं, यानी हमारा मन जो है डबल माइंडेड सा हो रहा था, क्योंकि इसमें कॉस्ट काफ़ी पड़ जाती है और मेहनत काफ़ी लग जाती है। तो फिर पेशेंटों के फ़ोन आने लग गए कि पिछली बार आपसे माजून लिया था, उसके बड़े ज़बरदस्त रिजल्ट थे, तो हमने किसी अपने मित्र को लेके देना है या हमने खुद ही दोबारा यूज करना है। तो पिछली बार एक महीना यूज किया था, इस बार एक महीना और यूज कर लेंगे। तो ऐसे ऐसे लोगों के फ़ोन आने लग गए। तो हमने सोचा कि चलो हम बना लें, क्योंकि बनाने में दिक्कत ये है कि एक तो रेगमाही जो है काफ़ी कॉस्टली पड़ जाती है, चिलगोजा कॉस्टली पड़ जाता है, दूसरा इसको रेगमाही को पीसने में काफ़ी दिक्कत आ जाती है। तो बाकी तो रिज़ल्ट हैं तो फिर बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने सोचा कि चलो रिज़ल्ट अच्छे हैं तो क्यों ना हम इसका निर्माण कर लें, तो इसलिए हमने इसका निर्माण किया है। और अभी हमारे पास अवेलेबल है, जिस किसी भाई को ज़रूरत हो वो मंगवा सकता है, हमसे संपर्क कर सकता है। रिज़ल्ट के लिए बेफिक्र हो जाएं, जितना पैसा आप इस पे लगाएंगे तो आपका पैसा ज़ाया नहीं जाएगा। तो रिज़ल्ट इसके ज़बरदस्त हैं। और ये हमारा स्पेशल वाला माजून है, स्पेशल माजून केसर वाला। तो स्पेशल माजून हमने इसलिए रखा है क्योंकि ये सभी माजूनों का सरताज है। माजून आयुर्वेद में उसे कहा गया है। तो यूनानी के वैसे तो यूनानी जो हकीम होते हैं वो ज़्यादा माजून बनाते हैं, आयुर्वेद में माजून बहुत ही कम है। तो माजून उसे क्या कहा गया है जिसमें अपना शहद डाल के निर्माण किया गया हो। तो जैसे अलग अलग पाक हो गया, माजून हो गया, चूर्ण हो गया, तो ये चीज़ें अलग अलग होती हैं। तो ये माजून होते हैं जिसमें अपना ये डलता है, शहद डलता है। तो ये अच्छे रिजल्ट वाली एक चीज़ है जो हमने आपसे शेयर की है। तो बनाते समय हम बस वीडियो बनाना हमारे ध्यान से निकल गया, नहीं तो हम बनाते समय भी इसका वीडियो दिखा देते, लेकिन अभी हम तैयार कर चुके हैं। तो तैयार करके भी फिर मैंने सोचा कि आपसे शेयर की जाए, क्योंकि अच्छी चीज़ जो भी होती है तो वो शेयर करनी ज़रूरी होती है। जो अपने व्यूअर्स होते हैं, अपने दर्शक होते हैं, देखने वाले होते हैं, जो चैनल से जुड़े हुए होते हैं, तो उनकी कुछ ना कुछ हमसे आ, कुछ ना कुछ ऐसा एक्सेप्ट करते हैं वो, तो कि कोई अच्छी चीज़, अच्छी सामग्री, अच्छी जानकारी का वीडियो आए। तो इसलिए हमने फिर सोचा कि अपने व्यूअर्स के लिए, अपने देखने वालों के लिए ये चीज़, क्योंकि जब चीज़ को हम बताएंगे नहीं कि इस चीज़ का अच्छा रिजल्ट है तो किसी को कैसे पता चलेगा। तो इसलिए हमने ये शेयर कर दिया है ताकि आपके किसी को ज़रूरत हो तो मंगवा सके। और शुगर के पेशेंट इसको मत बरतें क्योंकि इसमें शहद है। जिसको शुगर वगैरह नहीं है, वैसे कमज़ोरी है, तो वो इसको बेझिझक बरत सकता है। और जिसको बार बार कफ बना रहता है, कफ की शिकायत है, वो भी इसको यूज कर सकता है, क्योंकि कफ में भी बहुत अच्छा कार्य करता है। बाकी तो इसके ये एक जोग जो है गुणों की खान है और रिज़ल्ट अच्छे हैं। बाकी आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, बस यही एक निवेदन है। जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो एक अपना अंगूठा दबा दें लाइक वाला, तो हमारा जो है इससे हौसला बढ़ जाता है, फिर अच्छे अच्छे वीडियो हम आपके लिए लेके आते हैं। तो अंगूठे का बटन दबा दें और लाइक कर दें और अच्छा सा कमेंट कर दें। और कमेंट में लिख दें आप बधाई 2023 की बधाई। तो कमेंट में से मैं एक ड्रा निकाल दूंगा आपका, तो जिसका ड्रा निकलेगा उसको सौ रुपये गूगल पे या पेटीएम कर देंगे। तो जितने ज़्यादा कमेंट होंगे, तो आपने सिर्फ इतना लिखना है कि सन 2023 की बधाई, तो उसको उसका एक ड्रा निकाल देंगे। तो ड्रा में से जिसका भी नाम आ जाएगा उसको सौ रुपये, एक मान सम्मान ही होता है देखो, तो उसको सौ रुपये गूगल पे किया जाएगा। तो आपका कोई ज़्यादा इसमें कुछ लगने वाला नहीं है, तो आप इसको ज़रूर लिख दें। और कमेंट लिखने के बाद आप लाइक भी ज़रूर कर दें और वीडियो को सब्सक्राइब कर लें चैनल को, और आगे से आगे इसको शेयर भी ज़रूर करें ताकि लोगों के काम आए। और इतना कुछ बोलते हुए बस आपसे क्षमा चाहते हैं। तो इसके जो माजून के रिज़ल्ट हैं बस अच्छे रिज़ल्ट हैं, तो यही बताने के लिए मैंने आपसे ये वीडियो शेयर किया है। बाकी आप लाइक कर दें और कमेंट भी कर दें। तो कमेंट में कुछ और भी पूछना हो तो आप वो भी पूछ सकते हैं। लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर कर दें। इसको अपने व्हाट्सएप पे ग्रुपों में शेयर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, तो इससे जो है ये ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाएगा, तो ज़्यादा लोग इसका लाभ ले सकते हैं। तो बस यही आपसे निवेदन है। तो इतना कुछ कहता हुआ आप सभी भाइयों से क्षमा मांगता हूँ। तो कोई क्वेरी हो आपकी मेरे व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। वो व्हाट्सएप नंबर मैं आपको स्क्रीन पे भी दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी हमारा व्हाट्सएप नंबर, वैसे आप सभी के पास मेरा व्हाट्सएप नंबर है ही, तो व्हाट्सएप नंबर आप उसमें आप अगर आपको ज़रूरत हो तो संपर्क कर सकते हैं। वहाँ पे आप मेरे से अपनी कोई वार्तालाप करनी हो तो आप वार्तालाप कर सकते हैं। तो जल्दी ही कोई नया वीडियो लेके आपके समक्ष पेश होंगे। तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। बस हमारा तो यही निवेदन है कि अच्छा सा कमेंट कर दें और बधाई 2023 वाला आ, कमेंट लिख दें ताकि आपको सौ रुपये जीतने का मौका मिल जाए। और लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बस सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा करें, जो नए आए हैं तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आप सभी से आज्ञा लेता हूँ, आप सभी से इजाज़त लेता हूँ। जल्दी ही कोई नया वीडियो आपके समक्ष लेके आएंगे। तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए।